आज आपन पहाना राओ ये स्यम्पीयस नाइन होल्ट डीसी वन एमपीयर चार्जर कशा पधतीनी दुरुस कराईचो हा जो चार्जर आए हा रायल एलेक्ट्रोनिक्स कंपनीचा एसेम्पीयस चार्जर आए जचा आउटपुट हे नाइन होल्ट आए आनि हा सद्या बैड कंडिशन मजे आफ कंडिशन मदे आए तर हा चार्जर कशा पधतीनी दुरुस कराईचा या बदलापन थोड़क्यात महीती के नराउट आपन या पावर सप्लाइना ओपन करता हो तर या पावर सप्लाइना ओपन करता है अशा पधतीनी दुरुस करता है या दोन वाइर ने तो या दोन पींचा या लाल वाइर या जाइन्ट के लिए अस्ताद या ठीका नहाँ AC सप्लाइना तो तर या AC सप्लाइना समोर अपना क्लियर कुरूम पाईचा है कि हाँ एक फ्यूजेबल रजिस्टर है तर हाँ फ्यूजेबल रजिस्टर डैमेज जा लिला है या चाच अर्थ आसा होतो कि या ब्रीज सरकीट मदे कुटतरी फॉल्ट निर्मान जल्ला है और ये सरकीट शाड जल्ला है तर प्रतम तुमाला या डैमेज ला चेक कराई चाहे और नंतर फ्यूजेबल रजिस्टर टाकुन तुमाला चेक कराई चाहे कारण की या IC मदे फॉल्ट आश चकतो, कैपैसेटर मदे फॉल्ट आश चकतो, या कोईल मदे फॉल्ट आश चकतो, कैपैसेटर मदे फॉल्ट आश चकतो, जिनर खराब आश चकतो तर पहली स्टेप आए कि पहले अंदा हा फ्यूजेबल रजिस्टर काड़नें, आनि नंतर या डायोडला चेक करनें, तर आपन प्रतम डायोडला चेक करूँ तो यहां ठीका निया आपन हाजो फ्यूज रजिस्टर आए तो आपन कड़ता है तो यहादा सोल्डरिंग चाहदा रहे तो माला हाजो रजिस्टर आए तो बाहर कड़ाएचा है तो आशाप पद्धती निया आपन हाज फ्यूज रजिस्टर बाहर काड़लेला है मल्टिमिटर न आपन याज फ्यूज रजिस्टर ला चेक करो कुटला ही पद्धती चा साउंड आपलेला एत नाही क्यों कंटिनूटी एत नाही त्या मुले हा रजिस्टर खराब जाले ला है करें कि हा फ्यूजेबल रजिस्टर पंचीस ओहम कि मां अंडर टेन ओहम आशाब पदती चीयाची वहली वासते आन या ठीका नी पहा दिरिक्षन करूण कि हा डैमेज जाले ला है या नंतर आथा आपन डैयोड चेक करूँ तो डैयोड ला प्रतम फरण बायस मती चेक करूँ means cathode is connected to negative terminal of the multimeter and anode is connected to positive तो या ठीका नी बीप आवाजेता है याचा अर्थ का हा डैयोड शोट जल ला है प्रत आपने ची polarity चेंज करूँ बोगू या ठीका नी सुद्धा बीप आवाजेता है second पाहू हाँ हाँ second reverse बायस मती वन दाख वता है आनी forward बायस मती पाश्य आकरा दहाओ हम मनजे हाँ ओक्या है परत तिसरा जो डैयोड आप है हाँ forward बायस मती परत पाश्य आकरा दाख वता है तिवे ओक्या है अन्च उथा जो डैयोड आए हाँ परत short दाख वतो मनजे या ठीका नी दोन डैयोड खराब हुनेची शेक्केता है तो प्रताम आपन तेला open करू डैयोड ला अन नंदर परत चेक करू या ठीका नी आपन soldering छे आधारे दोनी डैयोड चे एक-एक पॉयंट आपन disorder करूण बाहर काड़े लाएथ परत याला आपन multimeter ने चेक करूँ multimeter ना आपन या डैयोड ला चेक करता होथ तुरे बगा short दाख होते अन हाँ परत short दाख होते याचा आर्थ हे दोनी डैयोड short जल लाएथ अपन याला replace करूँ 9 डैयोड टाकल कि हे सर्कीट चालो होनेची शक्यता है या दोनी डैयोड आपन बाहर कर ले लेथ आनि याचा जो नंबर आ है तो IN4007 हाँ है तर या ठीका ने आपना ता 9 डैयोड शलाओ या ठीका ने आपना तो 2 IN4007 हे दोन डैयोड गेती लेथ अनि आपन या सर्कीट मध्या आपना त यला soldering करना रहो या ठीका ने आपन ये दोन 9 डैयोड लाओ लेथ D1 अनि D4 तर पहले जे डैयोड सोते अपले ही डैयोड सापन ये दोनी डैयोड आपन रिप्लेस किरे लेहेथ ये दोन डैयोड आपन रिप्लेस किरे लेहेथ अनि या ठीका ने आपन ये दोन डैयोड टाकल लेहेथ तर आपलेला या नंतर या soldering side लापलेला या ठीका ने आता solder कराईचा ही अन यान अंतर अपन fuse register लोग तुरहा शोल्टरिंग डायोड ची शोल्टरिंग करता आपन शोल्टरिंग चा अगदर तुमारा डायोड वेवस्थीत पने अनोड कैथोड पहला पद्दतीन बस लेला है का तो पहावा लाख तो अन यान अंतर अस तुमाला सोल्टरिंग कराएचिया है जर पोलेरिटी चेंज आलेई तर SMPS आन होनार ना है तरही अपले सोल्टरिंग कम्प्लीट जाले लिया है यान अंतर अपन पाथा फ्यूजेबल जो रजिस्टर आहे तो आता अपन अटेच करो तरहा एक फ्यूज बावी सोहम सा रजिस्टर आहे तो आपना तो मल्टिमिटर ना चेक करो तर याच्छा मद एक कंटिनुटी आहे तरहा रजिस्टर आपन या SMPS कीटला सोल्डरिंग करो कीटला बन फ्यूजेबल रजिस्टर अटेच के लाए तरहा पॉइंटला अपना ता सोल्डरिंग करोंगे याच्छा आपन दोनी डायोड चेंज के लाए तरहा बावीसु हम सा फ्यूज रजिस्टर सुद्धा आपन ठाक लेला है तर मल्टिमिटर ना जावेस आपने राच चेक करो AC पॉइंट त्यावेस याच्छा मदे कुटला ही शॉर्टिंग नसूने तर याठिका ने आपन चेक करो तर पहा याठिका ने कुटला ही पद्धतिचा साउंड एतना ही मांजे याठिका ने काय दाकोता देट इस दा हाय रेजिस्टंस वन दाकोता मांजे ही infinite resistance आइ आण जाएवेस आपन याठिका शॉर्ट करो त सैङवेस डिप दाकोता मांजे याच्छ याठिका चरा चरा याठिका ने इस बेला ही त्रहा एसी सप्ले दिल्यान अंतर बगा या ठीकानी एलेडी ओन झाली लिया ही यह बगा विवस्थित पने हां कारे करतू अन्य आपनाता करू तरही यहला प्रताम अपन डीसी वीस होड़ ड्वर सेट अप करू तरहा जो पॉइंट रहे तो डीसी वीस होड़ और शेट अप आहे अन्य आपने आता या पीन च होड़ टेज मेजर करू तरह बगा माइनस 9.3 मंज़े आपन मल्टिमेटर चे पोलरेटी आपोजिट लावले जर आपन पॉजिटिव मदले साइड लानी निगेटिव वर्चे साइड लावले तर 9.3 होल्ट मंज़े आपनला जो 9 होल्ट चा जो चार्जर होता तो आता वेवस्थित पने दुरूस जो जाल लाए आपन या चार्जर मदले कुटले पॉइंट कुटले कामपोनेंट्स बदले आपन ये दोन डायोड्स बदले आपन आयन 4007 आनि हां फ्यूजेबल रजिस्टर तर ही मैक्जिमम हीज कामपोनेंट्स खरा बोता तर हीजर कामपोनेंट्स प्रतम चेक करा आनि वेवस्थीत पने याला शोल्डरिंग पॉजिटिव निगेटिव अनोड कैथोड वेवस्थीत पने जोएंट करा जहां अपला चार्जर का हुई दुरस्त होई या चार्जर चे आपन फिटिंग करता हो करता है तर हाँ अपला ढायो अपला जो चार्जर आहे तो आता एक दम ओक्की कंडिशन आही ध्यारते मित्रामनों असेज माजे वीडियो या चानल वर मी प्रस्थूत करता है तर वीडियो आउड़त अस्तिल तर लाइक सब्सक्राइब वस्चेर करला विश्रून का धन्यवाद